हेलो फ्रेंड्स फेशनेबल क्रोचेट टुटोरियल में आप सभी का स्वागत है अज मैं आपको यह सुन्दर सा थालपोस बनाना बताऊंगे फ्रेंड्स यह बहुत ही सुन्दर लगता है बनने के बाद ऐसे बनाना बहुत ही असान है तो चले भी से बनाना सुरू करते हैं इसके लिए हमने यहाँ पर दो कलर लिया है फ्रेंड्स पिंक लिया है एक ग्रीन लिया है थ्री प्लाइ उन है हमारा अब फोर प्लाइ उन से भी से बना सकते हैं अब क्रोश्य हमने यहाँ पर दस नंबर कर लिया है तो चले से बनाना 25-26 7-28 पिन से dio बना लिए इस सर्कल के अंदर हमें 20 डबल करोशिय मैं बनानी है सर्कल के अंदर हमें तेज डबल कुरोश्य बनानी है तीन चैन जो हमने बनाए वो पहली डबल कुरोश्य है सर्कल के अंदर हमें तेज बनानी है टोटल हमें यहाँ पर 24 डबल कुरोश्य में बना लिनी है हम्ण भनिंधने होगे से कमीजाने कीका में किसमयों बॉल को लेशेरण फिर चैन नहीं हम बहुत फर टब Rocky zci किसी में ठीद कर लेनी है चैनित फर नहींत फिरम यहा पर मिँद्वाए फिर उसकी अगली डवल क्रोशिया पर हमें एक डवल क्रोशिया नहीं पρείर एक चेंट फिर अगली डबल कंळा के ऊपर डबल क्रोशिय और है अगली डबल क्रोशिय ऑपर डबल क्रोशिय यह जो भीक इशटेशे हमें प्रोसेश सम Juvy कॉब्लीट कर लेना है इस छनित किया से करें अलिए है और मिडल में आनी है यहां पर हमें सलिप स्टिच तीन चैन एक दो तीन तेम पर इसी स्पैस में हमें यह और डवल क्रोश्य बनानी है फिर एक चैन फिर उसी बाक्स में हमें दो डबल क्रोश्य और बनाने हैं यह देखिए फिर हमें यहां पर एक बोक्स हमें स्कीप करनी है फिर उसकी अगली बोक्स में फिर हमें सेम प्रोसेस से दो डबल क्रोश्य आँ एक चैन फिर दो डबल क्रोश्य यह देखिए फिर हमें एक बोक्स स्कीप करनी है फिर उसकी अगली बोक्स में फिर हमें बनानी है दो डबल क्रोश्य एक चैन फिर दो डबल डबन क्रोश्य है और जमारे तक किसी इसी प्रोसेस से हमारे यह प्रोसेस से हमें अग्लेकर ले सबसे पहले हमें को लेनी है सबसे पहले नोट लगा लेनी है अ पिर कमने हैं पर कट किया यहान पर छों मारे स्पेस ہے यहां पर पर से मैं जॉइन करनी है तो तर दुश्ञाग पर हमीद यहां पर तहना के छाए शेलिटा यहां है कि फिर फिर पर तरह प्रनानी है फिर यह और बनानी है यह रेखे यहां पर एक चैन बनानी है फिर अगला है फिर हम यहां पर बनानी है सेम प्रोसेस से दो डबल क्रोशिया एक चैन फिर उसी स्पेस में दो डबल क्रोशिया और यह बनानी है इस है फिर एक चैन फिर अगले शपेस में बनानी है इसकी अगली लैने अगले में महीं कप्रेट कर लीनी है ग 되고 lefinite से लैन हमारी कप्सेंपंद हो चुकी है उसी Alt civ me पर पूपर यहां पर शेyll यह प्रोसेस है तो डबल क्रोष्या एक जाना है, फिर है यहां पर बना लिए यहांट Bij जो पिश्ले तो यहां पर यहां पर यहां पर में स्पाल। old आगला डिजान है कि उसके जय पर हमें सेम्ती हमें बनानी है हुआ हुआ हो ना लेत方ि कि यह देखे कि फिर यह दो चैन बनानी है फिर एक चन हमने बनाए है तक पिछली यान में वहाँ पर सिंगल करोशिया है से हमें यहां पर जाइंट कर लेना है फिर दूच छैन फिर जो हमारे अगला डिजाइन है उसके ओपर हमें सेम प्रोसेस है हमें बनानी है यह देखिए इसी तरह हमें यह पूरी लैन को हमें कंप फिर सेम् प्रोसेस से जहां पर हमने प्रॉसेस से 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 प्रों से है। छाप बश्यत् ॥िर सेम् प्रोशेस से के ऊपर नहीं है यह देखे फिरंगे यहांपे हो तीन आपठानी है कि चेन हमें tetża सिंगल खोशिया में हैं यहांपे सिंगल कुर्षया से जाइंट कर लेनी पर तीन चेन शेयर तो अगंले अंची जिए पर से आने हैं तो इसी प्रोसे से हमें Is प्रेंद को हमें कम्प्रेट कर लेनी है लाइए कि यह देखिजे फ्रेंद्स यहाँ हमारी यह कम्प्लेट हो चुकी है यहाँ पर इसे जॉइंट करना है तीसरे चैन पर कि फीर अगले वाली डुबब कोष्या पर शिली पिस्टीच मिडल में शिळ्ड़ पिस्टीच फिर एक सिंगल क्रोश्या ये देखे, फिर हमें हाँ फिर किसे नौ चैन बनानी है एक, दो, तीन, चार, पान, छे, साथ, आठ, नौ फिर हमारा अगला डिजाइन है वहां पर हमें सिंगल क्रोशिया से जाइंट कर लेनी है यह देखे फिर हमें 9 चैन बनानी है 2 3 4 5 6 7 8 9 फिर अगले दिजाइन में के सिपेस हैं वहां पर सिंगल क्रोष्या से हमें जाइंट कर लेंडिनी है यह देखें यहां पर जो प्रोष्या हमने बनाया था हम पर यह से जाइंट कर लिना ये स्टीज तर्फिर हुमरे स्पेस है यहां पर स्टीज फिर तीन चैनму लिए की थीन यह रिस है स्पेस है इस स्पेस में हमें हरी सिपीस में यहां पर बारा ग् Herm हमें बनानी है तो इस तरह हमें यहां पर नहीं हो पहली डवल कृश्य और हमें जो हमारा अगला स्पेस के यहां 12 डवल कृश्य इस से हमें हरं स्पेस में बना लिनी है यह देखे यह देखे फ्रेंड यह लाइन हमारी है कम्प्लेट हो चुकी है हमने यहाँ पर तीसरे चैन पर इसे जॉइन्ट कर लिया स्लिप स्टीच फिर जो हमारा अगला डवल क्रोशिया है उसके उपर भी हमें स्लिप स्टीच बनानी है फिर यहाँ पर हमें एक, दो, तीन चैन फिर एक, चार चैन हमने यहाँ पर बनाया फिर एक डवल क्रोशिया हमें स्कीप करनी है उसकी अगली डवल क्रोशिया पर फिर हमें डवल क्रोशिया बनानी है फिर एक चैन फिर एक स्कीप करनी है फिर उसकी अगली डवल क्रोशिया क कुलिज है अदेञे इस तरह हमें यह पूरे लान को कम्पेट कर लिनी है तो है यह देखिए फीरन्ठ के लान को डालं हमार्य हमारी कम्पेट हो चुकी है धर अन्य kami यहां पर यह चैन पर जो एन कर लिया सली पिश्टीश से ख्रीटर अधागय कंट कर लिना हैց फिर ला फिर जहांपर हमने इसे कट किया है यह दिखिए हमने जॉइंट किया इस बॉक्स में हम यहाँ पर सिंगल क्रोश्य से हमें जॉइंट कर लेनी है फिर तीन चैन उसी स्पेस में में एक डवल क्रोश्य और बनानी है फिर एक चैन फिर उसी स्पेस में दो डवल क्रोश्य हमें और बनानी है, फिर चार चैन, एक, तो, तीन, चार, दो बॉक्स हमें स्कीप करनी है, तीसरे बॉक्स पर हमें, फिर सेम प्रोसेस से इसे तरह हमें बनानी है, यह देखिए, फिर हमें यहाप बनानी है, चार चैन, एक, दो, तीन, चार, फिर दो बॉक्स इसकीप करनी है, तीसरे बॉक्स पर डबल खुरूशिया, फिर एक चैन, फिर दो डबल खुरूशिया, यह देखिए, इसी तरह हमें यह पूरे लाइन को हमें कम्प्लेट कर लेनी है, यह देखे फिरेंड यह लाइन हमारी है कंप्लेट हो चुकी है फिर हमें यहाँ पर जॉइंट कर लिया फिर मीडल में हमें यहाँ पर सेम प्रोसेस से बना लेना है फिर हमें यहाँ यहाँ पर दो चैन फिर पिछली लाइन में यहाँ पर बनाया था है यहाँ पर हमें सिंगल से जॉइंट करनी है फिर दो चैन फिर हमें अगले डिजाइन में सेम प्रोसेस से हमें बना लेना है यहां पर बना लियां फिर दो चैन फिर हमें यहां पर सिंगल क्रोश्या से जॉइंट कर लेनी है फिर दो चैन फिर हमें अगली डिजाइन पर सेम प्रोसेस से हमें बना लेना है यह देखिए इसी तरह हमें इस लाइन को कंप्लीट कर लेनी है यह लाइन जमारी कंप्लीट हो पर हम यहां पर जोइन कर लेना है जिस तरह हमने यहां पर जोइन किया था इस तरह हमें इसे बनाना है यह दो चैन वाली हमें दो लाइन बनानी है फिर तीन चैन फिर चार चैन पांच चैन सेम प्रोसेस से हमें पांच चैन तक इसे बना लेना है तो अगली पांच लाइन हमे यह देखे, यहां थी है, नहीं अ हमने हम नीहां में हम ने हम आंप फेर लि आ पर ह। हैसल करी लिए अ हमने दो जोइन पर जाइम है,तहशा लिए सचे एसच से लेइन है संधे, लुद्फे डोली अ हमारे शुरूली यहां पर हमें सिंगल खुरोष यहां पर बनानी है यहां पर दश चैन एक दो तीन चार पांच छी साथ आठ नौह दश पिर अगले डिजैन में से हमें सिंगल खुरोष यहां पर जॉइंट कर लें पर हमें रायन जबनानी है आपनचे इस आतब अठ नोग दस फिर अगले वाले रीजायन में हम यहां पर सिंगल को से जोइंट करनी है अगले इस तरह हम यह पूरी लाइन कर लेनी है यह देखे फिर यह लाइन हमारी है कंप्लेट हो चुकिया है फिर हमें यहां पर जो हमने सिंगल क्रोश्य बनाया था यहां पर हमें सिलिप स्टेश से जॉइंट कर लेनी है फिर स्पेस में हमें सिलिप स्टेश बनानी है फिर तीन चैन फिर हमें डबल क्रोश्य बनानी है यहां पर हमारे जितनी भी यह स्पेस हैं सभी स्पेस में हमें ब इसे चैन में यहाँ सब्लिप यहाँ पर स्लिप इस्टी सब्रें यहां पर जाइन्ट कर लिया। फिर हम में यहां पर तीन पर दोप कर्लिय कर्फर एक भुल को वन आफ पर दो लूप कर लिया। फिर हमें यहां पर दो चैन, फिर एक डबल क्रोशिय स्कीप करनी है, उसकी अगली डबल क्रोशिया पर डबल क्रोशिया, फिर दो चैन, एक स्कीप करनी है, अगली डबल क्रोशिया को पर डबल क्रोशिया, दो चैन, एक डबल क्रोशिया स्कीप, उसकी अगली डबल क्रोशि यहां पर बनाया है, फिर हमें यहां पर दो चैन, फिर एक डवल कुछिय स्कीप करनी है, अब फिर यह वाली हमें यहां पर रिपीट करनी है, तो पहली डवल क्रोशिया पर हमने लिया, फिर अगली डवल क्रोशिया पर, फिर उसकी अगली डवल क्रोशिया पर, दो दो ऑगले पर double crochet तो चैन एक स्कीप अगले पर double crochet दो चैन एक इस्कीप अगले पर double crochet यह लिखिए फिर हम नहींसफ़ तीन चार बोक्स आपने बना लिया फिर हम इसे यहाँ पर alors करना है कि इसी प्रोसेस हमें यह पूरे लाइन को हमें कम्प्लेट कर लेनी है यह देखे फिर लाइन हमारी है कम्प्लेट हो चुकी है यहां पर इसे हमने जाइन कर लिया सिली पिस्टिस से एक टें धागे को हमें कट कर लेना है फिर पहला पहला कलर है अब हमें फो लेनी है तो धागे में नोट लगा लेनी है फिर यहां पर हमें से स्सेल करें जाइंट करनी है फिर यहां पर slip stitch फिर एक दो दो चैन फिर एक बुक्स हमें skip करनी है फिर उसकी अगली बॉक्स पर हमें बनानी है तीन डवल क्रोशिया एक दो तीन फिर तीन चैन फिर उसी स्पेस में हमें तीन डवल क्रोशिया हमें और बनानी है एक दो तीन फिर दो चैन फिर एक बुक्स हमें skip करनी है फिर उसके अगली बॉक्स पर सिंगल क्रोशिया से हमें जॉइंट करनी है फिर एक दो तीन तीन चैन हमें बनाया फिर जो अगला बॉक्स है वहाँ पर हमें सिंगल क्रोशिया से जाइन कर लेनी है फिर हमें यहाँ पर एक दो दो चैन हमें बनानी है फिर एक बॉक्स हमें स्कीप करनी है फिर उसके अगले बॉक्स में हमें फिर तीन डवल क्रोशिया एक दो तीन फिर तीन चैन एक दो तीन फिर उसी स्पेष मे में हमें तीन डवल क्रोशिय हमें और बनानी हैं एक दो तीन फिर दो चैन एक सकीप करनी है उसके अगली बखिसंगल क्रोश्या से जॉंट या कि देखिय एं फिर आपे एक दो तीन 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 यह बढ़ी दोश्रीप करनी है जुँ套ला बॉक्स से मुहा एक box skip उसके अगले box में 3 double crochet तीन chain तीन double crochet यह वाली हमें यहाँ पे बना लेनी है यह हमने बना लिया फिर दो chain फिर एक box skip उसके अगले box में फिर single crochet यह दिखिए इसी तरह हमें यह पूरे लाइन को हमें complete कर लेनी है, यह देखे फ्रेंड यह लाइन हमारी है complete हो चुकी है, फिर हमें यहाँ पर जो सिंगल क्रोश्य हमने बनाया था, यहाँ पर सिलिप स्टिच से हमें joint कर लेनी है, फिर हमारा यह स्पेस है, यहाँ पर हमें दो सिंगल क्रोशिय बनानी है, सिलीप स्टेच, एक, दो, सिलीप स्टेच हमने बना लिया, फिर जो हमारे डबल क्रोशिय है, यहां पर भी सिलीप स्टेच, फिर तीन चैन, प्लस एक, चार चैन हमने बनाया, फिर अगले डबल क्रोशिय को पर डबल क्रोशिय, फिर एक चैन, फिर अगले डवल क्रोश्या को उपर डवल क्रोश्या फिर एक चैन फिर हमारे स्पेस है इस स्पेस में हमें तीन डवल क्रोश्या बनानी है और बीच में हमें एक एक चैन एक, दो, तीन, यह देखिए है, सभी के बीच में हमने एक एक चैन बनाया, फिर एक चैन हमें बनानी है, फिर दूसरी तरब तीन डवल क्रोशिया है, इन सभी के उपर हमें एक डवल क्रोशिया हमें बना लेनी है, और एक एक चैन, यह देखिए, पिछले देन में हमने हमने ह भी मारें थैन टीचो, बनात था, 13 से तियोंरी न ऐसी से चैन जोंने चैने ह रिखे, घचेत के से गंद आहिए से आधे विर ग्रॉषिया य जोंने प्लॉषाइब चैने के picture 3 आहिए से हमें रहा हम भी मैं एक चैन, बीच में मारे स्पेस है, इस स्पेस में हमें तीन डबल क्रोश्या बनानी है, एक फिर एक चैन, फिर डबल क्रोश्या, एक चैन, फिर डबल क्रोश्या, यह देखिए, फिर एक चैन, फिर इन तीनों को पर भी हमें एक डबल क्रोश्या बनानी है, बीच में एक चैन फिर यहां पर हमें इसे सिंगल कुरुसिया से जॉइंट कर लेनी है फिर एक चैन फिर अगले डिजाइन में हमें बनानी है इसी तरह यह देखिए तो इसी प्रोसेस से हमें यह पूरी लाइन को कम्प्लीट कर लेनी है यह देखिए फेंट यह यह लाइन हमारी है कम्प्लीट हो चुकी है फिर हम यहां पर एक तूर तीसरा चैन है वहां पर हमें यहां पर सिलिप्स्टिस से जॉइंट कर लेनी है फिर उसी चैन पर हमें सिंगल क्रोशिय बनानी है यह देखी फिर एक दो तीन चैन पर जो स्पेस है यहां पर सिंगल क्रोशिय फिर हमें एक दो तीन चैन अगले स्पेस में सिंगल क्रोशिय फिर एक दो तीन अगले स्पेस में सिंगल क्रोशिय इस तरह हमारा जितना भी स्प सबी पर हमें इस तरह बनानी है एक तो तीन अब ज्यादा चैन भी ले सकते हैं सिंगल क्रोशिया फिर एक तो तीन अगले स्पेस में सिंगल क्रोशिया एक दो तीन अगले स्पेस में सिंगल क्रोशिया फिर एक दो तीन यहां तक हमने यहां पर बना लिया सभी पर यह देखें इस तरह फिर हमें यहां पर सिंगल क्रोशिया बनानी है फिर अगला जो इस पेस है एक दो तीन सिंगल क्रोशिया फिर एक दो तीन सिंगल क्रोशिया यहां पर हमें सिंगल क्रोशिया यहां पर हमें सिंगल क्रोशिया यहां पर हमारी जितनी भी स्पेस है यह देखें सिंगल क्रोशिया यहां पर हमें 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 सिंग इस स्पेस में भी हमें बनानी है हमने तीन चैन बनाया है यहां पर हमारी सिंगल क्रोशिया है यहां पर हमें सिलिपी स्टिच करनी है यह देखिए फिर तीन चैन फिर अगले स्पेस में हमें सिंगल क्रोशिया से जाइंट कर लेनी है यह देखिए इस तरह हमें यह किनारा हमे से 3 प्लाइ 4 प्लाइ किसी से भी आप बना सकते हैं यह बनने बद बहुत सुन्दर लग रहा है यह देखे फ्रेंज अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया फ्रेंज तो आपके से जरूर सजरूर लाइक करें कमेंट्स करें और न्यू वीवर्स मेरे चैनल को सब्सक्राइब झालत दो आपके जरूर से ब्रेंज हे बना सकता है तो